2023 आ रहा है और इसमें सबसे बड़ा डिसीजन आप क्या ले सकते हैं? देखिए, जब भी हम अपने फ्यूचर की तैयारी करते हैं तो हम हमेशा पास्ट को देख के फ्यूचर की तैयारी करते हैं। हम देखते हैं पास्ट को और सोचते हैं कि पहले जो होता हुआ होता रहा वही आगे होता रहेगा। तो पास्ट को हम देखते हैं और फ्यूचर की तैयारी करते हैं। तो क्या बनना चाहते हैं? आपने देखा कि पास वाले अंकल के बच्चे को आईटी में अच्छा पैसा मिलता है तो सॉफ्टवेयर इंजीनियर की बात बनाने की बात करते हैं, डॉक्टर इंजीनियर बनाने की बात करते हैं। स्टडी में अभी तक हमको पाँच से पंद्रह साल लगते हैं, हमेशा फाइव टू फिफ्टीन ईयर्स का कम से कम टाइम। मतलब एक बच्चा अगर सिक्स इयर्स की एज से पढ़ना शुरू करे तो ट्वेंटी ट्वेंटी टू की एज तक एवरेज मैंने माना पांच से पंद्रह साल का टाइम आपको चाहिए। और समझो अभी आप आपने हाई स्कूल कर रखा है, हायर सेकेंडरी कर रखा है, तो आप ग्रेजुएशन के लिए या पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए जा रहे हैं तो कम से कम पांच साल तो लगे रहे। और स्टडी लोन की नौबत आ गई है, अच्छी स्टडी करना है अच्छे कॉलेजेस में तो पहले तो आपका मौका आपको मिलना चाहिए, सिलेक्शन होना चाहिए, उसके बाद में सिलेक्शन हो गया तो आपके पास फी होनी चाहिए कि आप उस एजुकेशन को अफोर्ड कर सकें। जॉब आपने कर लिया तो ठीक है, आपको सब लोगों के साथ काम करने का मौका मिलेगा अगर आप सिलेक्ट हो गए तो, और one K to five K per day की आपकी सैलरी होगी, मतलब maybe thirty forty thousand per month से लेके वन लाख फिफ्टी थाउजेंड या two lakh rupees per month तक की आपकी सैलरी हो सकती है। लेकिन आप दूसरों की पसंद का काम कर रहे हैं और आपको काम का एक छोटा हिस्सा मिलता है। जैसे कोई जूता बना रही कंपनी तो कोई बंद बना रहा है, कोई सोल बना रहा है, इस तरीके से आप अपने एक पार्ट में काम करते हैं। इसलिए जॉब सेटिस्फेक्शन वाला प्रॉब्लम 90% जॉब्स में होती है। अगर आप बिजनेस करना चाह रहे हैं तो फाइव टू फिफ्टी लाख का मिनिमम इन्वेस्टमेंट होता है, पांच से पचास लाख रुपए का, और दस से बीस लाख रुपए पर एनम की आप कमाई कर सकते हैं। मतलब यहाँ पे भी मैं बात मानूं तो दो हजार से लेके दस हजार रुपए पर डे आपकी कमाई हो सकती है, लेकिन कट थ्रोट कॉम्पिटिशन है। देखिए, जब भी हम पास्ट को देख के कोशिश करते हैं कि पहले जो हुआ वही अभी होगा, तो उसमें धोखा क्यों होता है? यहाँ पे आप देख रहे हैं, जैसे पहले ये, ये ट्रेजेक्टरी रही है, तो अगर आपने सोचा पहले जो हुआ वही फिर से होगा, तो फिर हम ये सोच सकते हैं कि वही चीज फिर से दोहराई जाएगी, तो आप दोबारा उसी रास्ते पे चलने की कोशिश करते हैं, लेकिन हालात बदल चुके होते हैं। ऐसे में मैं आपसे कहता हूं कि पहले जो कुछ हुआ उसने अगर आपको यहां तक पहुंचाया है तो दूसरी ट्रेजेक्टरी ऐसी हो सकती है, वो एक्सपोनेंशियली ऐसे ऊपर तेजी से चीजें जा सकती है कहीं तक भी। किसी ने नहीं सोचा था कि सैलरी का लेवल two lakh, three lakh, five lakh rupees per month तक पहुंच जाएगा। ऐसे माँ बाप के बच्चे जो दस हजार, बीस हजार रुपए पर मंथ की सैलरी कमाते थे, वो बच्चे पांच पांच लाख रुपए पर मंथ भी कमाने लगे। लेकिन ये उनके साथ हुआ है जिन्होंने पुराना पास्ट को देखा, लेकिन पास्ट को देख के फ्यूचर की ट्रेजेक्ट्री बनाई। तो दोस्तों यहाँ पे हम बात कर रहे हैं, पास्ट को देखना तो नहीं भूल सकते हम, लेकिन फ्यूचर की ट्रेजेक्ट्री बनानी होती है आपको कि आगे ये चीज जहाँ से चल के आई है आगे कहाँ तक जा सकती है। तो अगर आपको अपनी आँखें खुली रखनी है तो ग्लोबल सीन को देखिए, दुनिया भर में जो डेवलप्ड कंट्रीज में हुआ है, डेवलपिंग कंट्रीज में 10-20 साल बाद वो होने लगता है। अब आपकी मूवमेंट कॉस्ट इंक्रीज होती चली जा रही है। मतलब आप कोई भी काम करना चाहें, जॉब करना चाहें, तो आपको अपने ऑफिस तक कम्यूट करने के लिए, वापस आने के लिए जो कॉस्ट लग रही है, टाइम और पैसा दोनों। आपको पता है ना, कम्यूट करने के लिए पेट्रोल भी महँगा हो गया है और रोड पे ट्रैफिक भी है, तो टाइम तो लगेगा लगेगा, साथ में आपकी एनर्जी पूरी तरह एग्जॉस्ट हो जाएगी। तो ये सब आपको दिमाग में रखना है कि मूवमेंट की कॉस्ट बढ़ती चली जा रही है। मतलब अब हमको ऐसे काम करने पड़ेंगे जिनमें मूवमेंट कम से कम हो। एब्रप्टिव, एब्रप्टिव टेक्नोलॉजीज आ गई, मतलब इस तरह की टेक्नोलॉजी आ जाती है कि पुरानी टेक्नोलॉजी को उखाड़ के फेंक देती है। मतलब जो कुछ भी आप पहले बिजनेस में करते चले जा रहे थे, अब हो सकता है कि वो बिजनेस अब दोबारा हो ही नहीं। बिजनेस मर जाएँगे दोस्तों, बिजनेसेस विल डाई। हमेशा डर लगा रहता है ना कि हमने कुछ शुरू किया, पता चला वो बिजनेस ही गायब हो गया। क्योंकि आपको मालूम था पहले मोबाइल फोन एक लग्जरी बिजनेस हुआ करता था, फिर आपको हर चौराहे पे उसकी 20-20 दुकानें दिखने लगी और जो प्रॉफिट मार्जिन है वो धीरे-धीरे खत्म होने लगा। कैसेट का, सीडी का बिजनेस आता था, प्रिंटिंग प्रेस का बिजनेस होता था, फोटो स्टूडियो होते थे। ये सारी टेक्नोलॉजी की जब चेंज हुई तो सारे के सारे बिजनेस मर गए। बिजनेसेस मर जाएँगे दोस्तों, businesses will die, but mother of businesses won't die. Business की जो मां है वो नहीं मरेगी। बिजनेस की मां कौन है? कैपिटल। कैपिटल कभी नहीं मरेगी, और कैपिटल नहीं मरेगी इसलिए कैपिटल मार्केट भी नहीं मरेगा। कैपिटल मार्केट हमेशा जिंदा रहेगा, इसको कोई भी वायरस रोक नहीं सकता। कोई वायरस, कोरोना हो या कोई दूसरा वायरस भी आगे चला है, वी डोंट नो, तो कोई वायरस रोक नहीं सकता। यूएस इकोनॉमी चले नहीं चले, क्रिप्टो चले या गोल्ड क्रूड ऑयल चले, एक बार अगर आपने ऑनलाइन ट्रेडिंग सीख ली तो हम भी दुनिया के साथ चल पाएँगे। तो मैं आपको हमेशा कहता हूं दोस्तों, ये टफ है कि आप पुराने सिस्टम को छोड़ दें, ओल्ड सिस्टम को छोड़ देना, ये तो बहुत मुश्किल बात होती है, लेकिन हम नए सिस्टम से अपडेट तो कर सकते हैं ना चीजों को। तो मैं नहीं बोल रहा हूं आपको कि आप अपने कॉलेजेस छोड़ के अपनी ट्रेडिशनल डिग्री को छोड़ दें। आप 5 लाख 7 लाख रुपए में जो डिग्री कर रहे हैं करते रहिए, है ना। अब आप कहेंगे सर 7 लाख तो मेरा फी नहीं, मेरा फी तो 4 लाख है, लेकिन आपकी मेंटेनेंस कॉस्ट कौन गिनेगा? 3 साल से हर महीने आप 15,000 रुपया रहने खाने का खर्च कर रहे हैं, उसको भी आपको कॉस्ट में डालना पड़ेगा। तो टोटल 8 से 10 लाख रुपए आपने खर्च कर दिया, उसका 10% एक्स्ट्रा खर्च करके आप अपना एफिशिएंसी बढ़ा सकते हैं। तो 10% एक्स्ट्रा इनपुट डाला आपने तो 1000% एक्स्ट्रा डिलीवर कर पाएंगे एफिशिएंसी। यही सोच चाहिए आपको दोस्तों, अगर आज के जमाने में आपको आगे बढ़ना है। आज के जमाने में पहले तो ऐसा था कि लोग चल जाते थे, अब पहले जो सीखा है उससे आप अगले 20 साल 30 साल गुजार लेते थे। अब तो डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, सीए हो, जो भी हो, सॉफ्टवेयर इंजीनियर हो या बिजनेसमैन हो, आपको अपने आप को अपडेट करने की जरूरत है। तो दोस्तों हमने यहाँ stock market का जो कोर्स किया मनी मैनेजमेंट का, आप पैसा कहीं से भी कमाओ, लेकिन आपको अपने आप को अपडेट करने की जरूरत है। इसलिए 1,11,000 का ये कोर्स, ताकि आप जो कोर्स 10 लाख में कर रहे हैं उसका 10% एक्स्ट्रा खर्च करके आप अपनी एफिशिएंसी को डबल कर सके। लेकिन इतना बड़ा डिसीजन लेने के लिए आपके पास आधार क्या है, इसलिए हम लोगों ने ट्रिपल नाइन के सेल्फ रिकॉर्डेड वीडियो कोर्सेज रखे, जिनसे आपको इस बात का आइडिया हो जाए कि जो कुछ भी आप यहाँ पे करने आ रहे हैं, सीखने आ रहे हैं, उसका क्वालिटी, उसका लेवल कैसा है। ये डिसीजन लेने में भी किसी को सोचना पड़े तो फिर उनके बारे में तो खैर बात ही नहीं की जा सकती। ट्रिपल नाइन का कोई सा कोर्स आप लेके, जैसे इंट्राडे का या स्विंग ट्रेडिंग का आपने कोर्स लिया, आ, आपने ऑप्शन ट्रेडिंग का कोर्स लिया, आपने कमोडिटी का या क्रिप्टो का कोर्स लिया, और आपको लगा हाँ यहाँ पे जो चीज सीख रहे हैं वो धीरे धीरे हमारे दिमाग में उतर रही है और इनका सपोर्ट रहेगा, तो आप 2023 में नए सिरे से कोशिश कर सकते हैं दोस्तों। किस चीज की कोशिश कर सकते हैं कि आप एक नई कहानी लिखें 2023 में। 2023 में आपको एक नई कहानी लिखनी है और इस बार मिशन 100 करोड़ की तैयारी आप शुरू कर सकते हैं दोस्तों। बात सिर्फ इतनी सी है कि जब भी हम कुछ पैसा खर्च करते हैं तो अपने ऊपर इन्वेस्टमेंट हम सबसे कम करते हैं। हम रिलायंस में, एल एन टी में, टाटा में, सब में पैसा लगाना चाहते हैं, लेकिन सबसे कम भरोसा किस पे? खुद पे। मैं कहता हूं सबसे पहले अपने ऊपर पैसा लगाओ, अपनी कंपनी में पैसा लगाओ, फिर आप देखो आप किस तेजी से ऊपर उठ के जाते हो। आजकल ऊपर बढ़ने की कोई लिमिट नहीं है दोस्तों। आप जो भी कहानियां सुनते हो, आज आपको लगता है हमारी जिंदगी में तो आंकड़े कभी आएंगे ही नहीं, कहाँ 5 करोड़, कहाँ 10 करोड़, 50 करोड़, 100 करोड़, 500 करोड़, 1000 करोड़, क्या पॉसिबिलिटी है? मैं पॉसिबिलिटी की बात नहीं करता, मैं तो आपसे सिर्फ ये कहता हूं कि आपको दुनिया में किसी को जवाब नहीं देना है, खुद को जवाब देना है। तो खुद को जवाब देने के लिए आपको सिर्फ एक ही बात कहनी पड़ती थी कि जो कुछ भी मेरी हद में था, जो कुछ भी मेरे लिए पॉसिबल था, मैंने वो कोशिश की थी। क्या आप अपने आप को ये जवाब दे सकते हैं? बस यही ध्यान रखें। बाकी कोर्स के डिटेल के लिए आपको मैं यहाँ पे एक फोन नंबर दे देता हूं, उस पर व्हाट्सएप कर सकते हैं, eight two six nine three, eight two six nine three nine nine three nine eight. इनको फोन लगाइए, इनसे कहिए हमें कोर्स की डिटेल भेज दीजिए, तो कोर्स की डिटेल आपको मिल जाएगी दोस्तों। और उसके बाद आप कोई भी छोटा सा कोर्स लेके एक बार सीखना शुरू करेंगे तो मुझे पक्का पता है कि फिर आपको ये सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि सीखने से फायदा क्या मिलता है। सीखने से बहुत हजार फायदे मिलते हैं।
नहीं सीखने से भी आपका पैसा तो रोज जा रहा है। जब आप सुबह उठ के शाम तक सो रहे हैं तब तक आप पता नहीं कितना पैसा खर्च कर रहे हैं, कितना टाइम चला जा रहा है। पैसा तो फिर भी खर्च होके कहीं से वापस आ जाएगा। पैसा तो हो सकता है कि आपके पास नहीं तो आप अपने पिताजी से या अपनी माँ से, मॉम डैड से मांग लेंगे, लेकिन टाइम जो चला गया ना दोस्तों, उसको दोबारा आप नहीं मांग सकते कहीं से। इसलिए कैसे भी आप सीखें, धीरे सीखें, जल्दी सीखें, काम का सीखें, बेकार सीखें, लेकिन 2023 में अपने आप से प्रॉमिस कर लीजिए कि मैं अपनी इफिशियंसी बढ़ाऊंगा। और ये जो तरीके हम अभी तक जो कुछ भी स्लो प्रोग्रेस के हमने तरीके देखे, अब हम फास्ट प्रोग्रेस की तैयारी करेंगे।